हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति आपके अपने चैनल Mantra Education Hub में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज जो है आरसीआई के सर्कुलर के बारे में हम बात करेंगे। आप लोगों की तरफ से एक बार बार ये पूछा जा रहा था कि Merit list कब तक आएगी, कब तक आएगी, लेट क्यों हो रही है, तो उसी का जवाब आरसीआई ने दे दिया है। तो चलिए देखते हैं उन्होंने इस सर्कुलर में क्या कहा है। आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो मोर इन्फॉर्मेशन के लिए और ऐसी एजुकेशन अपडेट के लिए चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियोस को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि जो ये इन्फॉर्मेशन है सभी तक पहुँचे और सभी जो नए एडमिशन लेने वाले हैं, लोग जो Merit list का वेट कर रहे हैं, उनको अपने सवालों का जवाब मिले। चलिए बिना वक्त ज़ाया किए क्लास को आगे बढ़ाते हैं। आप देख सकते हैं कि ये सर्कुलर तीन तारीख को जारी किया गया है, थ्री नवंबर को जो है इशू किया गया है। हम लोग जो एक्सपेक्ट कर रहे थे तीस तारीख, तीस अक्टूबर को एक्सपेक्ट कर रहे थे कि Merit list आ जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। आ, इसी वजह से क्यों नहीं हुआ उसी बिहाफ पे ये सर्कुलर जारी किया गया है। आरसीआई द्वारा बताया गया है कि Merit list क्यों लेट हो रही है। आरसीआई ने इस सर्कुलर में बताया है कि बहुत सारे जो स्टूडेंट्स हैं उन्होंने फेक परसेंटेज भरी है एडमिशन फॉर्म्स जो ऑनलाइन भरे जा रहे थे उसके अंदर कहीं जगह 99 किसी ने भर दिए, किसी ने 100% भर दिए है, तो जिस वजह से Merit list लेट हो रही है। तो अब जो है आरसीआई ने कंसीडर किया है कि उन जो फॉर्म भरे गए हैं उनमें जो परसेंटेज दी गई है उसको कंसीडर नहीं किया जाएगा। ट्वेल्थ के जो मार्कशीट है आपकी उसके अकॉर्डिंग परसेंटेज लगाई जाएगी और फिर आपको एडमिशन दिया जाएगा। साथ ही साथ आरसीआई ने ये भी बता दिया है कि 6 नवंबर 2020 तक पॉजिटिवली जो है आपकी Merit list आ जाएगी। तो अब आपको ज़्यादा वेट करना नहीं पड़ेगा। 6 तारीख को जो है 6 नवंबर को Merit list आने की पूरी पूरी संभावना है। तो इसलिए अब आप ये इस Merit list का वेट करिए और अपने अपने डॉक्यूमेंट्स रेडी कर लीजिए जो आपको एडमिशन के लिए चाहिए हैं, क्योंकि उस दौरान आपको ज़्यादा टाइम नहीं दिया जाएगा। सेकंड लिस्ट आने में जो है ज़्यादा टाइम नहीं देते, चार से पाँच दिन ही दिए जाते हैं। उसके बाद आपको जो है टाइम थोड़ा होगा, इसलिए आप सारे अपने डॉक्यूमेंट रेडी कर लीजिए। अगर आज की इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी है और आपको पूरी तरीके से समझ आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।